I never wore Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me.
Beast tamer episode 2 की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि रेन ने अपना एडवेंचरर ट्रायल पूरा कर लिया है, जहां पर रिसेप्शनिस्ट रेन ने जो गोब्लिन्स के स्टोन लाए हैं और ट्वेंटी हर्ब्स लाए हैं उसको कंफर्म करके वो रेन को बताती है कि रेन ने एग्जाम पास कर लिया है। वो रेन से कहते हैं कि आज से अब रेन एक रैंक एफ का एडवेंचरर बन चुका है, जिसके बाद वो रेन को एक एडवेंचरर कार्ड देती है और कहती है कि ये तुम्हारा आईडी कार्ड की तरह काम करेगा, इसका ध्यान रखना। कार्ड देने के बाद रिसेप्शनिस्ट कहती है कि ये लो तुम्हारे फिफ्टी ब्रॉन्ज कॉइन जो कि तुम्हें रिवॉर्ड के तौर पर मिलते हैं। अभी तुम एफ रैंक के एडवेंचरर हो इसलिए तुम्हें सिर्फ इतना ही कॉइन मिलेंगे, लेकिन जैसे जैसे तुम रैंक में ऊपर जाते रहोगे तुम्हें और भी ज़्यादा मिलते जाएंगे कॉइन। तुमने अपने ट्रायल को भी काफ़ी जल्दी पूरा कर लिया, तो मुझे पूरा भरोसा है कि तुम रैंक में भी काफ़ी जल्दी ऊपर पहुंच जाओगे, इसलिए पूरी कोशिश करना। तो रेन रिसेप्शनिस्ट का thank you करता है और इस बारे में सोचने लगता है कि अगर जैसे मुझे अपनी रैंक बढ़ानी है तो मुझे रहने के लिए कोई जगह तो देखनी होगी, लेकिन इतने कम रिवॉर्ड से मेरा काम नहीं चलेगा। जिसके बाद रेन कनाडे के पास जाने लगता है। कनाडे रेन को देखकर काफ़ी खुश हो जाती है और उसे पूछती है कि क्या तुम एडवेंचरर बने, जिस पर रेन कहते हैं हाँ मैं एडवेंचरर बन गया हूँ। तो कनाडे उसको कॉन्ग्रेट करती है, जिसके बाद रेन कनाडे से कहता है कि मैं अभी से ही क्वेस्ट पे जाना चाहता हूँ ताकि हम लोग और पैसे कमा पाएँ, तो क्या तुम्हारे लिए सही रहेगा, तुम चल पाओगी? जिस पर कनाडे भी खुश होकर कहती है हाँ मैं चलूंगी। तभी वहाँ पे एक बंदा आता है जो कि कनाडे को देखकर कहता है कि ये लड़की तो काफ़ी ज़्यादा रेयर है और वो पहचान जाते हैं कि कनाडे एक कैट स्पिरिट है। वो कनाडे से कहने लगता है ये पहली बार है कि मैं एक कैट स्पिरिट को देख रहा हूँ, आखिरकार तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? जिस पर कनाडे उसे कहती है कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बताना चाहती हूँ। तब वो बंदा कहता है कि इतने कोल्ड होने की क्या जरूरत है, क्यों ना हम लोग बैठ के एक साथ ड्रिंक करें, ये इससे तो अच्छा ही रहेगा कि तुम इस बच्चे के साथ घूमो। ये सुनकर कनाडे को गुस्सा आता है और उस बंदे से कहने लगती है कि मेरे मास्टर का मजाक मत उड़ाओ, और अगर तुम्हें नहीं पता हो तो रेन मेरा एक टेमर है। जिसके बाद रेन भी उसे कहने लगता है हाँ मैं एक बीस्ट टेमर हूँ। तभी वो बंदा ये सुनकर हंसने लगता है और वो कहने लगता है कि कैट स्पिरिट को अल्टीमेट स्पीसीज माना जाता है, तो ऐसे तो कभी नहीं हो सकते कि एक बच्चा तुम जैसे अल्टीमेट स्पीसीज को टेम करे। कनाडे उसे कहती है तुम इसे नहीं देख पा रहे हो क्योंकि तुम अंधे हो, रेन एक काफी अमेजिंग बीस्ट टेमर है जो कि तुमसे काफी गुना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये सुनकर वो स्माइल करके कहता है तो तुम कहना चाहते हो कि ये बच्चा मुझसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। उसके बाद वो एक टेबल को सामने ले आता है और रेन को चैलेंज करता है स्ट्रेंथ के कॉन्टेस्ट में, और वो कनाडे को इस कॉन्टेस्ट के लाइन पर रखता है, यानी कि वो कॉन्टेस्ट के बीच में कनाडे उनकी बैट होने वाली है। वो रेन से कहता है कि अगर तुम एक ऐसे बीस्ट टेमर हो जो कि कैट स्पिरिट को टेम कर सकता है तो तुम्हारे लिए तो काफी ज्यादा आसान होगा मेरे जैसे बंदे को हराना। रेन मन में कहने लगता है कि मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ता ये मेरे बारे में क्या बोले, लेकिन अगर मैंने अभी यहाँ इससे नहीं लड़ा तो शायद से ये दोबारा कनाडे के पीछे आ सकता है। जिसके बाद रेन उसके चैलेंज को एक्सेप्ट करता है और वो दोनों पंजा लड़ाने लगते हैं। रेन अचानक से ही काफी जल्दी और काफी आराम से उस बंदे को हरा देता है, जिसकी वजह से टेबल के अंदर थोड़ा सा होल भी हो जाता है, जिसके बाद वो बंदा दर्द से चिल्लाने लगता है।
रेन को भी समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये हुआ क्या। आवाज़ सुनकर रिसेप्शनिस्ट भी वहाँ पर आ जाती है और उस बंदे को देखकर कहती है तो तुम दोबारा यहाँ पर आ गए, जिसके बाद वो रेन से जाकर माफ़ी मांगती है। इस बंदे का बिहेवियर गिल्ड को भी काफ़ी दिनों से परेशान कर रहा है। मैं ये सोच रही हूँ कि इसे गिल्ड से निकाल दे हम लोग। वहीं पर वो बंदा रिसेप्शनिस्ट की स्कर्ट को पकड़ लेता है, जिसके कारण से रिसेप्शनिस्ट को काफ़ी गुस्सा आता है और वो उस टेबल को उठाकर ही उस बंदे के ऊपर फेंक देती है। जिसके बाद वो रेन से कहने लगती है, मैं काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हूँ ये जानने के बाद कि तुम अपने पहले ही एडवेंचर एग्जाम में एक अल्टीमेट स्पीसीज के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए मैनेज कर पाए। रेन और कनाडे काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और रिसेप्शनिस्ट से माफ़ी मांगते हैं। वहीं पर रिसेप्शनिस्ट माफ़ी मांगकर उनसे कहती है, सॉरी मैंने अपने ट्रू कलर दिखा दिए थे एक सेकंड के लिए। जिसके बाद वापस से वो नॉर्मल में आके रेन को कहती है कि तुमने अल्टीमेट स्पीसीज को टेम कर लिया है तो मैं तुम्हारे आगे के अचीवमेंट्स को देखना चाहती हूँ। जिसके बाद उस बंदे को उठाकर वहां से ले जाती है। जिसके बाद रेन काफी कंफ्यूज लगता है और वो कहने लगता है कि आखिरकार हुआ क्या, मेरे को नहीं लगता कि मेरे पास इतनी ज्यादा पावर थी। तो कनाडे रेन से कहती है कि क्या तुम्हें पता नहीं था जब भी कोई टेमर किसी स्ट्रॉन्ग ट्राइब वाले के साथ कॉन्ट्रैक्ट बनाता है तो उसके मास्टर के अंदर भी पर्सन की स्ट्रेंथ आती है जिसने उसे टेम किया है। अब तुम्हें एक नॉर्मल कैट स्पिरिट जितनी फिजिकल पावर मिल चुकी है। ये सुनकर रेन काफ़ी कंफ्यूज लगता है और कहते हैं ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। तो कनाडे उसके पास अगर कहते हैं कि क्या तुम्हें इस बारे में नहीं पता था, इस पर रेन कहते हैं नहीं, मेरे होम टाउन में आज तक किसी ने भी अल्टीमेट स्पीसीज के साथ कांटेक्ट नहीं बनाया, इसलिए मुझे पता नहीं है इस बारे में। तो कनाडे कहती है इस बात को छोड़ो, मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई कि तुमने मुझे बचाने की कोशिश करी। ये सुनकर रेन भी थोड़ा शर्माने लगता है। जिसके बाद कनाडे रेन से कहती है चलो अब हम लोग थोड़े काम करके आते हैं। नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि वो दोनों मिलकर हर्ब्स तोड़ रहे होते हैं। कनाडे रेन से कहती है कि हम लोग दोबारा से हर्ब्स क्यों तोड़ रहे हैं, हम तो एक एडवेंचरर बन चुके हैं ना, हमें तो किसी मॉन्स्टर को मार के आना चाहिए या फिर किसी किडनैप प्रिंसेस को बचाना चाहिए। तो रेन उसे कहता है हम लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी हम लोग काफ़ी लोएस्ट रैंक पर हैं और हमें यही सिंपल क्वेस्ट पूरे करने होंगे। तभी रेन को कुछ रैबिट्स दिखाई देते हैं, जिसको देखकर वो कहता है मैं समझ गया। वहीं हम लोग कनाडे को देखते हैं जो कि सोच रही होती है कि वो काफ़ी मेहनत करेगी और काफ़ी सारी ग्रास को निकाल देगी, लेकिन वो पीछे मुड़ के देखती है तो पता लगता है कि रेन ने रैबिट्स की मदद लेकर सारे हर्ब्स को कलेक्ट कर लिया और क्वेस्ट पूरा हो चुका है। ये देखकर वो परेशान हो जाती है और वो कहने लगती है कि मैं रेन की फैमिलियर हूँ, बल्कि ये रैबिट तो सिर्फ टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट है और मैं काफ़ी ज़्यादा यूजलेस हूँ इनके सामने। तो तो रेन कनाडे से कहता है अभी के लिए हमारी क्वेस्ट तो पूरी हो चुकी है, तो चलो हमें अब वापस गिल्ड में जाना चाहिए। तभी कनाडे को किसी की आवाज़ सुनाई देती है तो वो रेन के साथ जाने लगती है। तो वो लोग वहाँ पर पहुँचते हैं और देखते हैं कि काफ़ी सारे लोग एक बूढ़े अंकल को घेर कर खड़े हैं और वो उस अंकल से कहने लगते हैं जैसे तुम्हारे बॉडीगार्ड ने सुना कि हम लोग एबोन फैंग्स हैं, वो डर कर भाग गए, तुमने कैसे ही डरपोक बॉडीगार्ड हायर किए थे। वहीं कनाडे को पता होता है कि इबोन फैंग्स कौन होते हैं। वो रेन को बताने लगती है कि उसने स्टोरी सुनी थी जब वो ट्रैवल कर रही थी इबोन फैंग्स का ग्रुप हंड्रेड मेंबर्स में है या फिर उससे भी ज़्यादा। वो लोग चोरी करते हैं और काफ़ी ज़्यादा बुरे काम करते हैं हर जगह पर। वो गुंडे बूढ़े अंकल से कहने लगते हैं, या तो हमें सामान दो या तो हम तुम्हें मार देंगे। वहीं पर रेन कनाडे से कहता है, मैं ये नहीं देख सकता, मैं इस बूढ़े आदमी की हेल्प करना चाहता हूँ। ये सुनकर कनाडे कहती है, जैसे मैंने सोचा था आपने वैसा ही किया। जिसके बाद रेन कनाडे को कहता है कि मैं जाकर इन लोगों से लड़ूंगा और तुम जाकर उस बूढ़े आदमी को प्रोटेक्ट करना। वही रेन जाकर उन गुंडों से लड़ने लगता है तो वहीं पर कनाडे उस जाकर बूढ़े आदमी के पास खड़ी हो जाती है। जिसके बाद कनाडे रेन को लड़ते हुए देख रही होती है और कहती है कि शुरुआत में मुझे चिंता थी क्योंकि रेन के पास एक एबनॉर्मल एबिलिटी है और साथ ही साथ अब उसको मेरी कैट स्पिरिट की पावर भी मिल चुकी है। मुझे चिंता थी कि वो अपनी न्यू पावर का गलत इस्तेमाल करे और पावर आउट ऑफ कंट्रोल होने के बाद वो खुद को ही चोट पहुंचा ले। वो सोचने लगती है कि उसके मास्टर ने उसे ऑर्डर तो दिया है, लेकिन क्या ये सही नहीं रहेगा कि वो फ्रंट में जाकर लड़े। वहीं पर रेन सारे बंदों से काफी अच्छे तरीके से मार्शल आर्ट का यूज करके हरा रहा होता है, जिसको देखकर कनाडे कहती है ये तो काफी अमेजिंग है, लगता है मैं खाली में ही चिंता कर रही थी। जिसके बाद वो रेन के बैटल को देख ही रही होती है और अपनी आंखें हटा नहीं पा रही होती है, जिसके कारण से उसका चेहरा भी लाल होने लगता है। वो कहने लगती है कि रेन को देखकर उसका दिल काफी जोर से धड़कने लगता है। जिसके बाद रेन उन गुंडों को हरा देता है और वो कनाडे के पास आकर कहता है कि क्या वो बूढ़ा आदमी सेफ है, जिस पर कनाडे कहती है हाँ। तो रेन कनाडे के पास जाता है और कहता है कि तुम्हारा मुंह तो लाल लग रहा है, क्या तुम्हें चोट लगी है? जिस पर कनाडे कहती है नहीं, उस बात को छोड़ो, तुम काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग हो, तुमने बिना वेपन की उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा ईजीली हरा दिया। तो रेन कहते हैं कि उसे मार्शल आर्ट आती है, जिसके कारण से जब वो एनिमल्स को टेम करे तो उसे वेपन की जरूरत ना पड़े, ताकि वो एनिमल को गलती से चोट ना पहुंचा दे। जिसके बाद वो बूढ़े अंकल रेन और कनाडे का शुक्रिया करते हैं उसकी जान बचाने के लिए, जिस पर रेन कहते हैं वो तो ठीक है, लेकिन तुम एक मर्चेंट हो और तुम अपने साथ बॉडीगार्ड भी नहीं रख रहे हो, ऐसा क्यों? तो वो बूढ़ा आदमी कहते हैं कि उसने किसी को हायर तो किया था, लेकिन जैसे उन्हें लगा कि वो हारने वाले वो डर के भाग गए। वो उनसे कहते हैं इन बातों को छोड़ो, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इबोन फैंग तुमसे बदला लेने के लिए आएंगे, इसलिए यहाँ से काफी दूर तुम लोग भाग जाओ, जो भी उनके कोई भी खिलाफ एक्शन लेता है वो लोग उनको मार देते हैं, इसलिए तुम जाओ। तो रेन थोड़ा सोचता है और कहते हैं तो वो एक मुसीबत का ग्रुप है, तो ठीक है हम लोग जाकर उन सभी लोगों को कैप्चर कर लेंगे। जिसके बाद रेन वहां से जाने लगता है तो कनाडे उससे आकर कहती है कि क्या तुम सीरियस थे जब तुम कह रहे थे तो उन लोगों को पकड़ोगे? जिस पर रेन कहते हैं हाँ, वो काफ़ी मुसीबत वाला ग्रुप है, अगर हम लोग यहाँ से भाग भी जाएंगे तो शायद से वो लोग उस मर्चेंट के ऊपर दोबारा से हमला करेंगे या फिर किसी और लोग के ऊपर, जो कि हम लोग नहीं चाहते हैं, है ना। तो कनाडे रेन से कहती है लेकिन ये तो काफ़ी डेंजरस रहेगा क्योंकि उनके ग्रुप में तो हंड्रेड से भी ज़्यादा मेंबर हैं। जिस पर रेन कहते हैं कोई बात नहीं, मेरे पास एक छोटा सा प्लान है। जिसके बाद वो लोग इबोन फैंग के अड्डे पर पहुंच जाते हैं और रेन ने एक स्क्विरल का मदद लिया होता है यहाँ पर पहुंचने के लिए। ये देखकर कनाडे डिप्रेस हो जाती है और कहने लगती है कि मैं कितनी ज़्यादा यूजलेस हूँ, एक एनिमल ने मुझे बीट कर दिया उनके बेस ढूंढने के लिए। जिस पर रेन कहते हैं नहीं, तुम यूजलेस नहीं हो, तुम यहाँ पर हो और वही काफ़ी ज़्यादा बड़ी हेल्प है।
ये सुनकर कनाडे थोड़ा खुश हो जाती है और रेन से उसका प्लान पूछती है। तो वो एक बी दिखाकर कहता है कि मैं इसका यूज़ करने वाला हूँ एक टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट बनाकर। ये भी काफ़ी ज़्यादा स्पेशल स्पीशीज़ है, इनके अंदर एक पैरालाइजिंग पॉइजन होता है, अगर ये तुम्हें काट लेते हैं तो तुम आधे दिन के लिए तो हिल भी नहीं पाते हो। ये सुनकर कनाडे कहती है तो काफ़ी अमेजिंग है, लेकिन एक सेकंड, ये बी तो एक इंसेक्ट होती है, तो तुमने इसे टेम कैसे किया? तो रेन कहता है क्या तुमने इंसेक्ट टेमर के बारे में सुना है? इंसेक्ट टेमर की जॉब भी बीस्ट टेमर जैसी ही होती है, और जब मैं अपने होम टाउन में था तो मैंने इंसेक्ट टेमिंग की थोड़ी ट्रेनिंग करी थी, लेकिन मैं अभी भी उसमें परफेक्ट नहीं हूँ। ये सुनकर कनाडे कहती है कि तुम अभी से ही दो जॉब कर पा रही हो, ये तो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजिंग है। जिसके रेन कहता है कि वो अपनी बी से इन लोगों के ऊपर अटैक करेगा और वो कनाडे से पूछता है कि क्या वो सिटी से जाकर रीइंफोर्समेंट ला सकती है। तो कनाडे कहती है नहीं, वो रेन को सारा डेंजरस काम नहीं करने देगी। जिसके बाद वो काफ़ी दुखी फील करती है कि क्या वो सच्ची में यूजलेस है। इस पर रेन कहते हैं नहीं, मैंने तुमसे पहले भी कहा तुम यूजलेस नहीं हो। तो कनाडे कहती है ठीक है, तो तुम्हारा रीइंफोर्समेंट से मतलब क्या है? तो रेन कहते हैं कि हमें यहाँ पर सौ से ज़्यादा लोगों को पकड़ना है, इसलिए तुम जाकर सिटी में से नाइट को बुला लाओ या फिर एडवेंचरर भी चलेंगे। जिसके रेन बताते हैं कि नाइट वो लोग होते हैं जिन्हें सिटीज़ हायर करती है ताकि वो लोग सिटी के अंदर शांति रख सके। तो अगर तुम उन्हें बताओ कि तुम लोग गुंडे से लड़ रहे हो तो वो ज़रूर आएंगे हमारी हेल्प करने के लिए। जिस पर कनाडी कहती है ठीक है, लेकिन अपना ध्यान रखना। जिस पर रेन कहते हैं हाँ, अगर मुझे डेंजर फील हुआ तो मैं वहाँ से भाग जाऊंगा और मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ। जिसके बाद कनाडे वहाँ से चली जाती है। तभी वहाँ पर काफ़ी सारे बीज आ जाती है, जिसको देखकर रेन कहता है तो तुम सारे एक साथ इकट्ठा हो गए हो। जिसके बाद रेन उन सभी बीज के साथ अपना टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट बना देता है। जिसके बाद हमें पता लगता है कि उस बूढ़े अंकल ने जिन बॉडीगार्ड को हायर किया होता है वो हीरोज का ग्रुप होता है, जो कि गुंडों से डरकर काफ़ी दूर भागकर आ चुके हैं। वहीं वो लोग बताते हैं कि एरियोस और एगेथ कोई और काम कर रहे हैं, वहीं पर लीन और मीना थोड़े काम कर रहे हैं ताकि वो लोग पैसे कमा सके। जिसके बाद लीन अपनी टीम के Beast Tamer के ऊपर सारा ब्लेम देकर कह रही होती है कि तुम सबसे पहले क्यों भागे, तुम्हें लड़ना चाहिए था वहाँ पर। तो उनका Beast Tamer कहता है लेकिन मैंने तुमसे पहले कहा था कि मैं एक Beast Tamer हूँ जो कि कभी लड़ नहीं सकते हैं। तो लीन उससे कहती है तुमने एक छोटी सी स्क्विरल का यूज़ किया एरिया को स्काउट करने के लिए, तुम्हें दस से बीस और ज़्यादा एनिमल का यूज़ करना चाहिए था। ये सुनकर वो Beast Tamer काफ़ी हैरान हो जाता है और उनसे कहने लगता है तुम किस बारे में बात कर रहे हो, एक Beast Tamer काफ़ी मुश्किल से ही दो एनिमल को टेम कर पाता है एक ही साथ, तुम दस की बात कर रहे हो।
वो बताता है कि Beast Tamer एक बार में एक ही एनिमल को टेम कर सकता है, अगर उससे ज्यादा वो करेगा तो उसकी नर्व फट सकती है।
ये सुनकर लीन सोचने लगती है अगर ऐसा है तो आखिरकार रेन इतने सारे एनिमल को कैसे टेम कर पाता है। जिसके बाद वो Beast Tamer को कहने लगती है तुम झूठ कह रहे हो, और वो उससे कहती है कि हम लोग लोगों को नहीं पता लगने दे सकते हैं कि हीरोज की पार्टी फेल हो चुकी है। और लीन उस बंदे को कहती है कि तुम इस मिशन का ब्लेम अपने ऊपर लो कि तुम हारे हो ना कि हम लोग। वो बंदा उनकी बात नहीं मान रहा होता है, लेकिन लीन उनको कहती है कि मैं थाउजेंड से भी ज़्यादा स्पेल का यूज़ कर सकती हूँ और मीना की हीलिंग किसी को भी रिवाइव कर सकती है, तो सोच के देखो हम लोग तुम्हें कितनी बार तुम्हें कितना दर्द दे सकते हैं। ये सोचकर वो बंदा डर के मारे वहाँ से भाग जाता है। वहीं मीना लीन से कहती है कि क्या होगा अगर ये बंदा सच कह रहा हो, तो इसका मतलब रेन तो कुछ ज़्यादा पावरफुल है। वहीं पर लीन कहने लगती है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन वो मन में सोचने लगती है कि ऐसा हो ही नहीं सकता है कि रेन इतना ज़्यादा पावरफुल है। वही हम लोग देखते हैं कि रेन ने बीस की मदद से सभी लोगों को पैरालाइज कर दिया है और वो टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट को खत्म कर देता है, बीस को वापस भेज जाता है। तभी कनाडे भी वहाँ पर आ जाती है रेनफोर्समेंट लेकर। कुछ एडवेंचरर रेन से कहने लगते हैं तुम काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग थे गिल्ड में भी और यहाँ पर भी, बाकी यहाँ का सब कुछ हम पर छोड़ दो, तुम जाकर रेस्ट करो। जिसके बाद रेन उनसे पूछता है कि नाइट यहाँ पर क्यों नहीं आए, सिर्फ एडवेंचरर क्यों आए? तो वो कहते हैं कि नाइट को अच्छा नहीं लगता है हमारे साथ काम करना, इसलिए वो नहीं आने वाले। जिसके बाद वो एडवेंचर वहाँ से चले जाते हैं और उसके बाद रेन कनाडे को शुक्रिया करते हैं इतनी हेल्प करने के लिए। कनाडे भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है रेन की हेल्प करने के बाद। तभी अचानक से वहाँ की ज़मीन हिलने लगती है तो पता लगता है कि वहाँ पर कुछ मोस्टर आ गए हैं जिनका नाम lizard king होता है। रेन उनको देखकर कहने लगता है कि आखिरकार ये रैंक सी के मोस्टर यहाँ क्या कर रहे हैं। तभी एक गुंडा कहने लगता है कि मैंने इसी समय के लिए इन लोगों को पेट बना के रखा था, अब इन लोगों को जाकर ही खत्म कर देगा। तभी लिजर्ड मैन उस गुंडे को भी मार देता है और बाकी सभी लोगों को मारने भी लगता है, जिसकी वजह से रेन देखता है कि ये सभी लोग गुस्से में आ चुके हैं। तो रेन जाकर एक लिजर्ड मैन को मुक्का मारता है। ये देखकर सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं कि आखिरकार ये कर कैसे रहे हैं। जिसके रेन उन एडवेंचर को कहता है कि इन बैंडिट को लेकर तुम सभी केव से बाहर चले जाओ और हम दोनों मिलकर इन लोगों को हैंडल कर लेंगे। जिसके सभी एडवेंचर वहां से चले जाते हैं और रेन को सेफ रहने के लिए कहते हैं। जिसके रेन कहने लगता है कि अगर अभी मैं उन हीरोज के साथ होता तो मैं ये डिसाइड कर लेता कि मैं इन लोगों से नहीं लड़ने वाला हूँ, लेकिन अब मैं डिफरेंट हूँ, अब मेरे साथ कनाडे है। जिसके बाद वो लिजर्ड मैन को हराता है और इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। जिसके बाद हमें एडवेंचर को दिखाया जाता है जो कि बाहर उन लोग का वेट कर रहे होते हैं, लेकिन काफ़ी टाइम बीत जाता है, वो लोग बाहर नहीं आ रहे होते हैं, इसलिए वो काफ़ी चिंता करने लगते हैं। लेकिन अचानक से रेन और कनाडे वहाँ आ जाते हैं, जिसकी वजह से वो सभी एडवेंचरर उनको चारों तरफ से घेर लेते हैं और उनकी शाबाशी करने लगते हैं। वही रेन काफ़ी खुश लगता है और कहते हैं कि सभी लोग मेरे को एक्सेप्ट करते हैं, मैं एक ऐसा पर्सन जिसको हीरोज ने यूजलेस समझ के निकाल दिया था। रेन कनाडे की तरफ देखकर कहता है कि कनाडे ना ही मेरी फैमिलियर है, ना ही वो एक अल्टीमेट स्पीसीज है, वो तो सिर्फ एक कनाडे है। जिसके बाद वो कनाडे को शुक्रिया करता है और वो कहने लगता है कि जब तक मैं कनाडे के साथ हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। रेन की ये बात सुनने के बाद कनाडे भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और एपिसोड हो जाता है यहीं पर ख़त्म। तो गाइस मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में, ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।